सो फ्रेंड्स, बहुत सारे फेस्टिवल्स आने वाले हैं और हमें घर को डेकोरेट भी करना है। सो, जिस तरह मैं अपने घर को डेकोरेट करती हूँ अपने हैंडमेड थिंग्स से, उसी तरह I think आपको भी करना चाहिए। और इस वीडियो में आपके लिए लेके आई हूँ बहुत सारे DIY।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। एंड फ्रेंड्स, मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। सो, मैं सुनीता रावत आप सभी का वेलकम करती हूँ आपके YouTube channel Sunita's creative world में। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ बहुत सारे होम डेकोर DIY और इन DIY में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ wall hanging, जिसे अक्सर आपने ऑनलाइन शॉपिंग या फिर इंस्टाग्राम पे देखा होगा और स्क्रॉल करते हुए आपने भी सोचा होगा कि काश मैं भी इन wall hanging को घर पे बना सकूँ। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में वही सारे DIY share करने वाली हूँ ताकि आप भी इन ट्रेंडी और एक्सपेंसिव DIY wall decor को अपने घर पे लगा सके और इस अपकमिंग फेस्टिवल के लिए अपने घर को डेकोरेट कर सके। सो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी और हेल्पफुल भी होगी। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। So friends, without wasting time चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स, फर्स्ट DIY में सबसे पहले हम लेंगे इस तरह के बैंगल्स या फिर किसी भी रिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं एंड कलरफुल थ्रेड का। तो यहाँ पे मैंने red, yellow, green and pink colour के वुलन थ्रेड का इस्तेमाल किया है क्योंकि हमें बहुत ही कलरफुल बनाना है wall hanging. सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको वुलन थ्रेड लेना है। तो यहाँ पे मैंने कम से कम छः लाइंस इस तरह की वुलन थ्रेड की ली है एंड उस सिक्स लाइंस के बीचों बीच से हम बैंगल्स को इस तरह से फंसाते हुए दूसरे साइड से हम थ्रेड को निकाल देंगे और ये हमारा थ्रेड बैंगल्स पर टाई हो गया है। और अब इसे इस तरह से लेते हुए कवर करते जाएंगे। इस पूरी बैंगल्स को हम वुलन थ्रेड से कवर कर लेंगे। सो, यहाँ हमारी बैंगल्स पूरी वुलन थ्रेड से कवर हो गई है और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे इस तरह से सैटिन रिबन। तो ये रिबन आपको आसानी से मिल जाएगी किसी भी क्राफ्ट स्टोर पे और आपको इस तरह से घुमाते हुए इसे कवर कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब हमारी रिंग रेडी हो गई है और इसी तरह आपको मल्टीपल रिंग्स रेडी करना है एंड रेडी करना है Pom Pom और कुछ टेसल्स। सो यहाँ पे मैंने Pom Pom and tassels ready कर दिए हैं एंड इसकी DIY आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। साथ ही मैं उसकी लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप उसको देखकर रेडी कर सकते हैं या आप इन्हें डायरेक्टली रेडीमेड भी परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको टेसल पे थ्रेड से बांध लेना है एंड उसके बाद ऐड करना है कुछ Pearl and Pom Pom and इसी को रिपीट करना है एंड उसके बाद में आपको बनाई हुई रिंग को भी टाई कर लेना है इस थ्रेड पे एंड उसके बाद में इसे कट कर लेना है। बट आपको ध्यान रखना है कि आपको अच्छी तरह से टाई करना है, अदरवाइज ये थ्रेड खुल सकते हैं। सो आपको अच्छी तरह से टाई करने के बाद में इसे कट कर देना है सीजर से एंड उसके बाद में टॉप साइड में अगेन आपको थ्रेड से टाई कर लेना है एंड उसके बाद में वापस आपको कुछ Pearl का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे मैंने चार Pearl एंड फिर Pom Pom एंड फिर अगेन मैंने चार Pearl एंड Pom Pom का इस्तेमाल किया है एंड उसके बाद टाई किया है ये रिंग को। सो, इसी पैटर्न को आपको रिपीट करना है एंड अराउंड मैंने नाइन रिंग का इस्तेमाल किया है total colourful and every colour का इस्तेमाल किया है एंड उसके टॉप पे मैंने इस तरह की रिंग को अटैच किया ताकि मैं इसे आसानी से हैंग कर सकूं। सो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप मल्टीपल कलर के इस तरह की हैंगिंग को घर पे रेडी कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, इसे आप किसी भी फेस्टिवल्स में यूज़ कर सकते हैं एज अ wall hanging, या फिर आप ब्यूटीफुल बैकड्रॉप बना सकते हैं आपके घर में होने वाले किसी भी फंक्शन के लिए, लाइक हल्दी, मेहंदी, नवरात्रि, गणपति फेस्टिवल्स, किसी के लिए भी ये यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope आप सभी
ये DIYs हेल्पफुल होगी। तो चलिए नेक्स्ट DIY की तरफ। सो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये कटवर्क प्लेट एंड उसके ऊपर हम अटैच करेंगे रिंग्स। तो उसके लिए सबसे पहले आपको लगाना है इस पर फेविक बॉन्ड, उसके ऊपर रख देना है ये वुलन वाली रिंग एंड सेंटर पे लगाना है आपको शुभ का स्टिक स्टिकर्स एंड साथ ही अटैच करेंगे हम कुछ फ्लावर एंड Pollen एंड इन सभी को अटैच करने के लिए मैंने फेविक बॉन्ड का ही इस्तेमाल किया है। एंड इसी तरह हम इसके बॉटम पे लगाएंगे हम हैंगिंग, और वो हैंगिंग बनाने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कुछ tassels and pearl and pom pom. आप चाहिए तो इन Pom Pom एंड टैसल्स को घर में बना सकते हैं या फिर आप रेडीमेड भी इन्हें परचेस कर सकते हैं। आपको ये सारे क्राफ्ट मटेरियल्स आपको किसी भी क्राफ्ट स्टोर पे बहुत ही इजीली मिल जाएंगे, रॉ मटेरियल्स, जिन्हें आपको घर पे लाके सिर्फ अटैच करना होता है। सो, इस तरह से हम Pearl और Pom Pom का इस्तेमाल करके इसकी हैंगिंग रेडी करेंगे एंड उसके बाद में इस पर अटैच कर लेंगे सुई और धागे की हेल्प से। सो, आपको इस तरह से इस पर अटैच कर लेना है एंड एक्स्ट्रा थ्रेड को आपको सीजर से कट कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब हम टॉप पे भी कुछ Pearl एंड Pom Pom को हैंग करेंगे एंड uh, साथ ही ऐड करेंगे हम रिंग uh, को। एक हैंगिंग वाली रिंग होती है जिसे आप ज्वेलरी या फिर आप wall hanging के लिए इस्तेमाल करते हैं टॉप पे। सो, इस तरह की आप रिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप थ्रेड को भी एक्स्ट्रा रख के उसको wall hanging के लिए आप रख सकते हैं अगर आपको ये रिंग ना मिले। सो, ये हमारा wall hanging रेडी हो गया है शुभ का एंड उसी तरह हम लाभ का भी रेडी करेंगे। तो इस तरह से आप पैर को रेडी कर सकते हैं जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है, जिसे आप डोर पे या फिर घर पे किसी भी कोने पे भी हैंग कर सकते हैं और बहुत ही सुंदर लगने वाला है। सो I hope आप सभी को पसंद आया होगा।
फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई करना। सो, चलते हैं नेक्स्ट DIY के लिए। सो, यहाँ पे मैंने लिया है ये लोटस के कटआउट्स एंड झुमकी और साथ ही यूज़ करने वाली हूँ कुछ Pearl जिनका इस्तेमाल करके हम बनाने वाले हैं wall hanging, जो कि आजकल बहुत ही ट्रेंडी है एंड now days सभी लोग इसे एज ए बैकड्रॉप यूज़ कर रहे हैं किसी भी फेस्टिवल्स के लिए। सो, आप भी इसे ज़रूर बनाइए। सो, आपको सिर्फ इसे असेंबल करना है। उसके लिए सबसे पहले आपको दो Pearl एंड उसके ऊपर ऐड करना है झुमकी एंड उसके ऊपर आपको अगेन दो Pearl का इस्तेमाल करना है एंड इस लोटस के नीचे आपको सुई धागे से हैंग कर लेना है एंड उस एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेना है। उसके बाद अगेन हम टॉप पे भी इसी तरह से कुछ Pearl को ऐड करेंगे एंड उसके बाद इस पर अटैच करेंगे हम रिंग। एंड फ्रेंड्स ये सारे Materials की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर आप किसी भी क्राफ्ट स्टोर में इसे बहुत ही ईजीली परचेस कर सकते हैं एंड इस wall hanging को आप घर पे रेडी कर सकते हैं एंड किसी भी फेस्टिवल्स के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स ये बहुत ही सुंदर दिखते हैं, बहुत ही बहुत ही, तो आप लोग इसे ज़रूर बनाना एंड अपने दिवाली या फिर दशहरा या अपकमिंग जो भी फेस्टिवल्स आने वाले हैं आप उन पे इनका इस्तेमाल कर सकते हैं एज अ wall hanging या फिर आप इसे डोर पे भी हैंग कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लगने वाला है। सो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट DIY की तरफ। सो ये अगेन यहाँ पे मैंने लिया है ये
कटवर्क प्लेट एंड ये रिंग जिसे मैं इसके ऊपर अटैच करने वाली हूँ एंड उसके बाद में हम इसे और डेकोरेट करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सुई धागा एंड कुछ pom pom and Shubh and लाभ के स्टिकर्स। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम थ्रेड पे ला डालेंगे ये टैसल्स को एंड यहाँ पे मैंने सिल्क थ्रेड का टैसल्स यूज़ किए हैं। आप चाहिए तो इसे वुलन से भी घर पे रेडी कर सकते हैं, जिसकी DIY आपको ऑलरेडी मेरे चैनल पे मिल जाएगी या फिर आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने मेंशन किया है फ्रेंड्स। एंड साथ ही आप Pom Pom की वीडियोस को भी देख सकते हैं। सो, अब इसे हम लाइन पे इस तरह से अटैच करते जाएंगे सुई धागे की हेल्प से एंड उसके बाद में इस रिंग के नीचे हम इन्हें हैंग करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स ये इजीली हमारा हैंगिंग रेडी हो गया है और अब हम इसे इस कटवर्क के नीचे सुई धागे की हेल्प से अटैच कर लेंगे एंड एक्स्ट्रा थ्रेड को आपको कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स अब हम टॉप पे भी इसी तरह से कुछ Pearl एंड Pom Pom का इस्तेमाल करेंगे एक्सटेंड करने के लिए एंड अगेन हमें अच्छे से थ्रेड को पहले सबसे पहले रिंग पे टाई कर लेना है एंड उसके बाद इसमें ऐड करना है कुछ white pearl and pom pom and उसके बाद में अगेन हम इसमें ऐड करेंगे कुछ pearl and ring. And friends उसके बाद में इसे अच्छे से रिंग पे टाई कर लेना है एंड एक्स्ट्रा थ्रेड को आपको सीजर से कट कर लेना है। आप चाहिए तो फेविबॉन्ड का इस्तेमाल करके भी इस कटे हुए थ्रेड को आप लॉक कर सकते हैं ताकि ये बिल्कुल खुले ना और आपका हैंगिंग अच्छे से
रहे। सो ये हमारा wall hanging रेडी हो गया है और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़े से फ्लावर्स वन साइड में। आप चाहिए तो टॉप या बॉटम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं फ्लावर्स को अटैच करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक फ्लावर एंड प्लस कुछ Pollen का इस्तेमाल किया है एंड सेंटर पे मैं लगाने वाली हूँ शुभ लाभ के स्टिकर्स को। एंड फ्रेंड्स ये हमारा शुभ का wall hanging रेडी हो गया है। एंड फ्रेंड्स इसी तरह इसके जोड़ीदार लाभ के हैंगिंग को भी हम रेडी करेंगे इस तरह से। सो फ्रेंड्स ये हमारे wall hanging बिल्कुल रेडी हो गए और बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, जिसे आप घर के किसी भी कोने में या फिर किसी भी फेस्टिवल या ओकेजन्स के लिए अपने घर को डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स आई होप आप सभी को ये सारे DIYs पसंद आए होंगे और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। एंड फ्रेंड्स इन सारे प्रोडक्ट या मटेरियल्स की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर आप नियरेस्ट शॉप से भी इन्हें परचेस कर सकते हैं जो कि बहुत ही ईजिली अवेलेबल है। एंड वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। एंड फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम पेज को भी ज़रूर फॉलो करना। So bye bye and take care और मिलते हैं एक नई DIY के साथ में नई वीडियो में। So bye bye.